नमस्कार, मैं हूं प्रवीण गौतम। दोस्तों, हमारे देश की पब्लिक को मनोहर और नई कहानियां काफी अच्छी लगती हैं, इसीलिए bjp नेता इस कमजोर नब्ज को समझते हुए रोजाना नया इतिहास लिख देते हैं। kangana ranaut जैसी अभिनेत्री ऐसे बयान देती हैं जिनका कोई सिर पैर नहीं है। गांधी नेहरू की विरासत को नीचा दिखाने के लिए, कांग्रेस को बदनाम करने के लिए Subhash Chandra Bose के नाम पर राजनीति की जा रही है और इसे लेकर नेताजी के पोते chandra kumar bose ने kangana ranaut की क्लास लगाई है। kangana ranaut, pm modi और अमित शाह को टैग करते हुए chandra kumar bose ने कई ट्वीट किए। chandra kumar bose ने Subhash Chandra Bose के नाम पर राजनीति करने वालों की धज्जियां उड़ाते हुए कहा, नेताजी Subhash Chandra Bose एक राजनीतिक विचारक, सैनिक, राजनेता, दूरदर्शी और अविभाजित भारत के पहले प्रधानमंत्री थे। एकमात्र नेता जो भारत की स्वतंत्रता के लिए लड़ने के लिए भारतीय के रूप में सभी समुदाय को एकजुट कर सकते थे। नेता के प्रति वास्तविक सम्मान उनकी समावेशी विचारधारा का पालन करना होगा। अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षा के लिए किसी को भी इतिहास के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। और इसके आगे pm modi, अमित शाह और kangana ranaut को chandra kumar bose ने टैग किया है। तो ये नेताजी Subhash Chandra Bose के परिवार का रिएक्शन है kangana ranaut के उल जलूल बयानों को लेकर। दोस्तों, kangana ranaut और bjp नेता Subhash Chandra Bose के नाम पर राजनीति इसलिए करते हैं ताकि पंडित जवाहरलाल नेहरू और महात्मा गांधी को नीचा दिखाया जा सके। नई कहानियां हमारे देश की पब्लिक को पसंद हैं, चाहे इतिहास को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाए। हकीकत यह है कि bjp जिस तरह की राजनीति कर रही है, जिस तरह धर्म के नाम पर राजनीति की जाती है, अगर नेताजी Subhash Chandra Bose आज के दौर में होते तो बिल्कुल इसके खिलाफ खड़े होते। उनकी विचारधारा समावेशी विचारधारा थी। जहां तक नेताजी Subhash Chandra Bose को रोकने की बात है तो कांग्रेस की लंबे समय तक देश में सरकार थी, लेकिन उसके बावजूद तमाम किताबों में, स्कूल के पाठ्यक्रम में नेताजी Subhash Chandra Bose को खूब पढ़ाया गया, उनकी महानता को बताया गया। तो कांग्रेस ने कब उनको रोकने का काम किया? अगर कांग्रेस सरकार चाहती तो स्कूल के पाठ्यक्रम में नेताजी Subhash Chandra Bose का इतना गुणगान नहीं किया जाता। ऐसे में kangana ranaut हो या दूसरे नेता हो, इस तरह की बातें सिर्फ जनता को मूर्ख बनाने के लिए हैं। आप chandra kumar bose के kangana ranaut को ऐसे जवाब को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।